एक और बरिष्ट प्रचारक माननी माखन सिंग जी भाईसाओ आपका भी बंदन अभिनंदन जलो ताली वाली बजाते रहों मजा नहीं आ राजरा अच्छे से मैं नाम बताओं आप अपना अभिनंदन करें माननी विक्रम और माजी नेता प्रतिप्रक्ष मंतरी भारत सरकार के मंतरी बहुत सारे दायुत का आप निर्वन कर चुके माननी सुरेशी जेस्पांड़े भाईसाओ आपका भी आप भी समाधर नहीं आप दोनों का अभिनंदन किया मैं आपने आपको गुर्मानित मैसुस करता हूँ मानिस सुरिकान जी के लिए भी जोरदार अभिनेंदन करें मारी सुरिकान जी ऐसा हो रहा तीन दिन में तीन बार मुलाकात हो गई रोजी सुरकान जी भाहिसाब से जाथ परिशत के माननी सालिग्राम जी को लेकर के कारेक्रम वा उसमें आपकी मुलाकात हुई फिर आप अपने मंच को लेकर के कुछ काम बताने आए आज भी आपकी उर्जा को देखके नमन करता हूँ आप अपनी जीवटता से अलग ही एक आभा विखेरते मैं आपका बंदन करता हूँ अविननन करता हूँ माननी असोक पांडे जी पूरवध्यक्ष MPPSC और माननी मद्धिभरत के आप संग्चालक भी है माननी संग्चालक जी आपका अविननन माननी अजय विष्णोई जी पूर मंत्रिय वर्तमान वरिष्ट विधायक अजय विष्णोई जी तुलसी राम सिलावड जी ये नहीं मालूम था तुलसी विया हमको लेकिन ये आपका भी वंदन अभिननन है आप भी मिशाबंदी के इस मंच पर विराजमान है तपन जी आपकी तो आभाई अलग है तपन जी बहुत सारे दायुतों का निर्वन करते वे ये सारे काम को जीवित रखते हैं मानी सुरेन दिवेजी जी महामंत्री मिशाबंदी मानी संतोस सर्माजी राष्ट्री अध्यक्ष कोशाध्यक्ष है राष्ट्री कोशाध्यक्ष मिशाबंदी मानी जग्दी जी भाई साब परिशत के समय से हमारे वरिष्ट रहें मानी भरत चत्रुवेदी जी मानी हमारे रामकर्ष्ण कुस्मारी जी मुरपूर्मंत्री और अभी भी आप आयोक्ष के अध्यक्ष है मानी मदन बाथम जी आपका वंदन है अभी नंदन समूचा मंच संतोजी भी है न मंच पे संतोज सरमाजी से लेके सारे लोग आप सबको प्रणाम करता हूँ आप सबका वंदन है अभी नंदन है देखो रस्सी जल गई बट नहीं गया हम सब जानते के पूरे तोर पे मेरे पूर वक्ताओं ने सारी बात कर दी और आपात काल को लेके दुनिया जानती कांग्रेस की भूमे का कांग्रेस के लोगों का वेवार इंद्रा गांदी का उस समय का आचरंड और जैसे मैंने प्रारम में बात छेड़ी कि आज नरेन मोदी जी की सरकार दुनिया में भारत को गोरानवित कर रही तीसरी बार तो इसमें सबसे बड़ा योगदान किनका इसमें आपका योगदान है सबसे बड़ा जिन्होंने वो आपात काल के काले काल के प्रश्टों को मिटा करके सच्चे अर्थों में लोक तंत्र को पुनर स्थाफित कर दिया हम केवल कलपना करें कि वो 75 का आपात काल कोई कारण से आपका संगर्ष नहीं होता तो कित्ते साल हुए था आजाद हुए को देश को 20 एक साल तो हुई थे आज पाकिस्तान के हलत क्या है पाकिस्तान की हमारी द दवा में वहां लोग तंत्र की हत्या हो गई यह जो जो भी हुआ है और आज पाकिस्तान किस मोर्चे पर किस मोहाने पर आके ख़ड़ा वहां की अंदर की आवाजे क्या आ रही है लेकिन उसके उल्टे आपके इस संगर्ष के कारण से सारी की सारी विवस्था सू पासित भोज गर्व से आज हमारे साथ खड़िये जोरदारा में देन करो आपने लोग तंत्र को गुरांत मत करने वाले सभी ससस्त्र बलो के लिए जिनों ने इस लोग तंत्र के अंदर आपके संगर्ष का संबान किया आपके अपने संगर्षों के बलबूते पर दुबार सबसे बड़ी ताकद अगर है तो यह हमारे उसमें लोग तंत्र के संगर्ष किये दुनिया भी जानती है अरे यही तो कारण है आज दुनिया का सबसे बड़ा लोग तंत्र अपनी अनुसुचित जाती की बहन को राष्ट्पती जैसे पदपे देख करके गोरान भीत होता ह हैं तो यह हमारे उसमें संगर्ष के से कई उधारन भरपने हैं अभी अभी आपको जानकरी बता दूं मैं जहां से आ रहा हूं आ निर्वाचन चल रहा था और निर्वाचन में यही नाटक आप भी समझते हो जो मैंने मुहावरा बोला वो ही वाला हिसाव है कि इंडिये के सामने एक घमंडिया गडबंदन बना और घमंडिया गडबंदन ने अपना नाटक कर कुरा के एनकेन प्रकारें सारी ताकत लगा ली और ये भी हमारा सोभाग्य है कि आज इंडिये की ताकत के बरोसे यसस्वी प्रदान मंत्री तीसरी बार प्रदान मंत्री बने ताब उन वापदार उनके खिलाब कुछ भी बात हो जाए तो वो तुरंट बहाने डूंड के चलते हैं हमारे इपने राजगर के चुनाओं में उनका हम अपना काम करती लेकिन घर घर में घुज़कर के राश्टबादी विचार को फेलाने का काम जो आप सबके माध्यम से हुआ है यह उसकी भूमी का है और सरकार के अंदर जैसा कहा गया है कि हम और आप काम कर रहे हैं लेकिन मैं भी लोकस्वा की बता रहा था तो लोकस्वा के अंदर निर्वाचन का मसला आया हमारा उमिद्वार देक्लिर हुआ उनका उमिद्वार भी डिक्लियर हुआ और आज अनन्द आया वह बिल्डा जी ने जैसे दोके पहला भाषन दिया उन्हें लोग तंत्र सेनाडियों ऐससमें के संगर्ष को याद किया कि ये उनकी दैन नमने उनका संबान है और जैसा होता है जैसे ही वह बोले कि वो सारे के सारे मेदान छोड़के भागने लगें ये वो जो एक दरभाग के साथ होना तो ये चाहिए कि Alcohol के प्रवा में इतने प्रहंन मिल गए कहां कांग्रेस ने गलती की थी, और कांग्रेस के इस समय के घडबन्धण में बी, वो सारे लोग भी मिलें जो उस समय आपात काल में बनते हैं, लेकिन स्वार्त की दोस्ती क्या होती ये उसका उधारन है चोर-चोर मोसरे भाई किसको गेते हैं यह उसका उधारन है वो बिहार के लोग जो उनके साथ खड़े हैं वो भी तो जेल के सिखंजे में थे वो सारे के से कारण से आज भी वो इस्तिति ला रहा है लेकिन कोई बात ने यह जनता आये सब जानती है जनता की लड़ाई जनता के लिए जनता के द्वारा लड़े जाने का और जे प्रकास नाराण जी का वो नेत्रत्व और हम सब तो वोर भाग्य साली है ऐसी कोई दुनिया के अंदर मिसाल नहीं मिलेगी इतना अच्छा अनुसासित अपना संग्ठन भारती जनसंग उसकी कुरबानी देखो जिनने अपने इस लोकतंत्र के लिए लोग केते हम बहुत जित्दी हैं बहुत कट्टर हैं बदलते नहीं लेकिन हम तो महां तक बदलते के अप और जैसे कहा गया कि कमल का दल पानी में जाए या बाहर आए उस पे पानी का असर नहीं हो हम ने भलाई विली निकरन कर दिया लेकिन जिन मुद्दों को लेकर हम लड़े थे जिन विश्यों को लेकर हम आगे बड़े थे उनके साथ भी रह तब भी उनके खिलाप रह तब या उसके बाद भी आज तक भारती जनता पार्टी बन करके जिन जिन मुद्दों को लेकर हमने राजनितिक यात्रा की थी सरकारे बनाने के बाद हमारा सपना क्या होना चाहिए तो एक बार फिर अब अबिनेंदर करें मानिन नरेन्वोदी जी का जिनके सामने आप सब लोक तंत्र के अंदर हमारा आचरन जो वहवार कितने प्रकार से बात करें किसी भी इतने बड़े देश के इतनी विवित्ता वाले देश के सामने दस साल के अउदी बहुत छोटी सी होती है, कोई हिसाब नि लगाते हैं उसका, लेकिन इतनी छोटी सी अउदी ने भी कितने आयाओं में काम किया, आज हमें इस बात का गर्वा है, आपके कारण से दुनिया की सबसे बड़ी सक्षन सेना बनाने का गोरो अगर हासिल हुआ है, तो स्रीमान नरेन मोदी जी की सरकार को लेकर हुआ है, जिसके कारण से आज हम दुनिया के तीसरे ऐसे बेस होगा है, जो अपने देश के अंदर तो अपने हितों की रक्षा करते ही हैं, अपने देश की समस्या का समाधान करते ही करते हैं, बल्कि मोका पर तो दुस्मन के द सुनोत्यों का सक्षमता से सामना करने के लिए हम सबल हुए सक्षम हुए ऐसे एक में कई मुद्धे हैं लेकिन समय की थोड़ी कमी है मुझे बताया गया कि आप सब को निमंत्रन का मामला था तो हमने अपने अधिकारों से कहा कि देखे भाई जिनको बुलाना है वो इस सासन की ववस्था के सबसे सम्माननी हगदार लोग है इसलिए कोई छूटना नहीं चाहिए सब को सम्मान बुलाने का अधिकार हमारे अपने लोगतंत्र का इस विवस्था का भाग है वो सबाई गुरूप से इसके बारे में लोगतंत्र सिनानी नहीं आएंगे तो कौन आएंगे ये हक तो आपको ही होना चाहिए इसलिए मुझे इस बात का अनन दे कि आज आप सब को पड़ायम करने का आप सब को अंदर्सन करने का मेरा अपना सोभाग ये है मुझे बताएगा लोगतंत्र सिनानियों के माद्यम से आपने कोई दो चार पाँच बात कही है मैंने वो तो पड़ ली है उसको तो सारी मानता ही मानता हूं कुछ छोड़ने वाला नहीं हो जो आपने बात कही है आपने का कि लोगतंत्र सिनानियों को सरकिट हाउस विसराम गरह में 50% की छूट और 3 दिन तक खेरने की छूट दो बिलकुल हो पत्र से रह गए थे तो हमने का सब को देंगे कोई भी छूटा हो आपकी लिस्ट से वेरिफाई कर लेंगे को तामर पत्र देंगे आपने कहा कि स्वतंत्रता सेनानियों को समान लोकत्रत्र सेनानियों को भी टोलना को पे छूट दी जाए बिलकुल दिलवाई जाएगी इस किसी हालत में समय पे भुकतान होगा आपकी ये समस्या भी हल करेंगे बहल की एक चीज और जोड देता हूं अभी हमारी सरकार ने प्रयोग किया है कि हमारे अपने प्रदेश के अंदर भोगोली अभी अर्दा तरफ से नर्सिंग पुरात तरफ से यह का आपको ध्यान में कठना यह सी तो इतना बड़ा भोगोली केरिया है कोई भी बीमार हो जाए कोई घटना घट जाए तो तुरंत बड़े हस्पिटल पहुचाने के लिए कोई प्रबंदन नहीं है भगवान के भागिस हमारे भागिसे भगवान की दया से बनांचल है पहाड है नदी परवत सब ह लेकिन इत्ती दूरी को कैसे कवर करें तो बीमारी के अवस्था में आकास्मिक रूप से कठनाई में हमने एर इंबुलेंस की ववस्था खड़ी करी है कि कोई भी कहीं बीमार हो तो आकास्मिक रूप से उसको उच्छ जगे पर ला करके योगी प्रकार से इलाज कराए और उसको तुरंत गंभीर चिकितसा अवस्था के अधार पर अगर एर एंबुनेंस की जरुवत पड़ेगी सरकार वो दे करके उसकी भी मदद करने का प्रयाज करेगा आपके प्राण जरूरी है बिमार की इस अवस्था में ये साधन जरूरी है इसके कारण से हमने ये नेने तो एर टेकसी में आपको भी सुवदा देंगे क्योंकि ये सुविधा आपी की तो है हम में से हरेक का हक है क्यों आना जाना नहीं चाहिए एक आपने बात कही के लोकतंत्र सेनानियों के स्वरगवास के बाद राज की सम्मान के साथ अंतेश्टी होना चाहिए तो ये हक होना ही चाहिए इसमें क्या धकला हमारे मिशा बंदि अन्तेष्टी में मिलते हैं अब 10,000 रुपे अन्तेष्टी के समय देने की विवस्था की जाएगी आपने का अपातकाल को इसमरण करने के लिए पाठ्थिकरम में जोड़ना चाहिए बिल्कुल जोड़ा जाएगा स्कूल के हमारे इस पाठ्थिकरम में वो इमर्जेंसी का सं प्रकासे निवेश के सारे मामलों में जिनको आपने उद्धोग धंदे लगाना है कोई कामकाच करना जिनको लगूत दोग कुटिर दोग हेवी इंडस्टी जो भी काम करना आप सूची बनाकर उनके बच्चों की भी देंगे तो उनकी प्रशिक्षन कराकर यथा योग की जैसी विवस्था है उनके रोजगार के प्रबंदन भी अपनी सरकार के दोरह किये जाएंगे क्योंकि हमारे अपने लोग अगर इस विवसाहिस से जुड़ते हैं वो हमारे विचार धारा के साथ अगर राष्ट के धारा में आर्थिक रूप से भी सम्रब्द होते हैं तो गलत क्या है जब हम सब के लिए सोचते हैं तो उनके लिए तो सबसे पहल समय का चाहरत है लेकिन मैंने अगला करम बनाया जुले के बाद के जिले जिले की हमारी प्रवास यातरा रहेगी तो उसमें समय के लिए थोड़ा सा आपके लिए भी अलग से रखा जाएगा ताकि आप से सीधी बात हो सके आपके लिए भी समय मिले तापके आपके मेरी अपनी ओर से विदान सभा के बाद चुकि विदान सभा सामने आ गई दो तीन दिन बाद और उप्चुनाओं हमारा दस्तारिक के बाद है इसलिए इसको थोड़ा सा हमने ऐसा योजना बनाई है लेकिन फिर भी इसके अलावा भी आपको लिखित सुजाओ लाएं कोई बात कहें तो अपना एसोशन बनावा है एसोशन के माध्यम से भी आपका सदेव स्वागत है अभिनन ने भारत माता की भौत धन्यवाद भारत माता की जाए लुख्यमंत्री जिंदावा तो मीशा बंद्यों का समान समारों यहां पर आयोजीत के गया था जहां पर मुक्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव को अभी आपने मंच और सभा को सम्मुदित करते हुए सुना करेंगे वो सबसे कम उमर के 14 साल की उमर में आप जेल में